दोस्तों Tech iTi में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम इलेक्ट्रीशियन फ़र्स्ट ईयर का सिक्स नंबर चैप्टर, जो कि चैप्टर का नाम है वैद्युत सहायक सामग्री इलेक्ट्रिकल एसेसरीज, इसके चैप्टर से जितने भी objective Question है सब objective Question को आज मैं बता रहा हूँ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन दबा दें, क्योंकि यहाँ से आपको पर डे लेटेस्ट वीडियो मिलते रहेगा। पर डे आपको थ्योरी, एम्प्लॉयटी स्किल और वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस का फ़र्स्ट ईयर और सेकंड ईयर का अल्टरनेट में क्वेश्चन मिलते रहेगा। तो चलिए आज हम फ़र्स्ट ईयर का क्वेश्चन चल रहे हैं, चैप्टर नंबर सिक्स। एक, विद्युत धारा प्रवाह के लिए तैयार किया गया बंद एवं पूर्ण मार्ग कहलाता है, वो क्या कहलाता है? ऑप्शन नंबर डी, परिपथ। दो, किसी वैद्युतिक परिपथ के मुख्य घटक निम्न होते हैं, क्या क्या हो सकता है इसमें? चारों, तीनों हो सकता है। क्या? सप्लाई स्रोत, सुरक्षा युक्ति, बी नियंत्रण युक्ति, उपभोक्ता युक्ति, सी चालक युक्ति, डी तो सभी है। तो इसमें से ये तीनों हो जाएगा। कौन कौन हो जाएगा? सप्लाई और सुरक्षा युक्ति, नियंत्रण युक्ति, उपभोक्ता युक्ति और चालक युक्ति। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन। ये जो फिगर दिया हुआ है, ये फिगर के आपको नाम बताना है कि ये क्या है, किस पुर्जा का नाम है। तो ये पुर्जा का नाम है ऑप्शन नंबर डी, निर्गम पुर्जा। चार, लघु रूप परिपथ वियोजक का प्रयोग आवश्यक है, किस चीज़ के लिए आवश्यक है? ऑप्शन नंबर सी, भवन के प्रत्येक कक्ष की वायरिंग में। पाँच, थ्री पिन प्लग टॉप में अर्थिंग पिन को मोटा करने का कारण क्या है? क्यों हम अर्थिंग पिन को मोटा करते हैं? वो अधिक धरन धारा वहन कर सके, यानी जितना सप्लाई पावर अगर एक बैग ज़्यादा आ जाए तो उसको कैप्चर कर सके, ऐसा ना कि वो गल जाए, गल जाएगा तो पूरा शॉर्ट सर्किट में जल जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं छः number question, three phase line के परिपथ को ऑन ऑफ करने के लिए सामान्यतः प्रयोग किया जाने वाला स्विच कौन सा है? तो यह है A number option I C T P switch. Next है सात नंबर क्वेश्चन, ये जो फिगर दिया गया है उसको किस नाम से हम जानते हैं? तो इसका नाम है ऑप्शन नंबर बी, लैंप परिपथ। नेक्स्ट चलते हैं आठ नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित चित्र में दिखाए गए परिपथ को पहचाने। ये जो परिपथ है इसको पहचानना है, इसको हम किस नाम से जानते हैं? तो यह है सॉकेट परिपथ, यानी ये सॉकेट में ऐसा होता है। वो कौन सा सॉकेट होता है ये देख लीजिए, ऑलरेडी दिया हुआ है थ्री पिन सॉकेट।
और दोस्तों एक चीज़ और बताना था कि इसके पहले जो पांच चैप्टर का वीडियो है उसका लिंक इस डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से भी जा करके आप देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, विद्युत वायरिंग में केबल्स तथा तारों के अतिरिक्त अन्य कई प्रकार के युक्तियां आवश्यक होती है। कौन कौन सा युक्तियां होता है? तो देख लीजिए, स्विच सॉकेट भी होता है, प्लग टॉप और टॉप होल्डर भी होता है और फ्यूज भी होता है। इन सबों का हम यूज करते हैं। नेक्स्ट है दस नंबर, यह स्प्रिंग ऐसा युक्त ऐसा स्विच है जिसे दबाने पर किसी परिपथ को अस्थायी रूप से चालू किया जा सकता है एवं बटन को छोड़ते ही परिपथ स्वतः ही ऑफ हो जाता है। यह कौन सा है? Option number A, push button switch. Next चलते हैं ग्यारह नंबर क्वेश्चन, यह सिंगल फेज एसी अथवा डीसी सप्लाई लाइन के लिए मेन स्विच का कार्य करता है। वह स्विच 15 एम्पियर, 200 एम्पियर, 250 वोल्ट से 660 वोल्ट तक बनाए जाते हैं। तो यह है ऑप्शन नंबर बी, दो pole iron blade switch. Next चलते हैं बारह, संरचना के अनुसार स्विचों के प्रकार बताइए, कौन सा स्विच है? तो ए है टेबलर स्विच, फ्लश स्विच, ये भी हो जाएगा। उसके बाद है स्लाइड स्विच, टॉंगल स्विच, उसके बाद है रोटरी स्विच, मेन स्विच, ये सब हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं तेरह नंबर क्वेश्चन, विद्युत वहन क्षमता के अनुसार स्विचों के प्रकार कौन कौन सा है? तो ये सभी प्रकार है, पाँच एम्पियर 240 वोल्ट, पंद्रह एम्पियर 240 वोल्ट और तीस एम्पियर 415 वोल्ट स्विच, सब जो स्विच है। चौदह, विद्युत परिपथ में लैंप संयोजन करने के लिए प्रयोग की जाने वाली युक्ति क्या कहलाती है? तो वो कहलाती है lamp holder, option number C. पंद्रह, लैंप होल्डर्स के प्रकार बताएं, कौन कौन सा प्रकार होता है? तो जो ऑप्शन है सभी प्रकार है, bayonet cap lamp holder, screw type या tube lamp holder, Edison screw type lamp holder एवं Goliath Edison screw type lamp holder. Next चलते हैं सोलह नंबर क्वेश्चन, यह एक सुरक्षा युक्ति है जो किसी वैद्युतिक परिपथ की शॉर्ट सर्किट अथवा ओवरलोड परिपथों परिस्थितियों में सुरक्षा प्रदान करती है। तो यह ऑप्शन नंबर सी फ्यूज। सत्रह, मुख्यतः फ्यूज कितने प्रकार के होते हैं? तो ये फ्यूज तीनों प्रकार के होते हैं, किट, ये किट कैट स्विच, उसके बाद किट कैट स्विच नहीं होगा, यहाँ पर फ्यूज होगा, उसके बाद कार्टिक, कार्ट्रिज फ्यूज, उसके बाद H R C fuse. Next चलते हैं अठारह नंबर क्वेश्चन, चित्र में दिखाए गए फ्यूज का प्रकार या जो चित्र में फिगर जो दिया हुआ है फ्यूज का, ये कौन सा है? तो यह है किट कैट फ्यूज का है प्रकार। नेक्स्ट चलते हैं उन्नीस number question, ceiling fan, tube light, pendant holder इत्यादि को विद्युत सप्लाई प्रदान करने के लिए क्या प्रयोग किया जाता है? तो option number C ceiling rose. Next चलते हैं बीस नंबर क्वेश्चन, लैंप होल्डर से लैंप तथा अन्य किसी कार्य के लिए संयोजन प्राप्त करने के लिए प्रयोग किया जाता है क्या? एडॉप्टर।
इक्कीस, एस सी बी का पूर्ण रूप क्या है? तो यह है ऑप्शन नंबर सी, लघु परिपथ वियोजन। नेक्स्ट चलते हैं बाईस नंबर, ई एल सी बी से क्या तात्पर्य है? तो इसका अर्थ होता है option number A, earth leakage परिपथ वियोजक। तेईस नंबर क्वेश्चन, उपकरण में अर्थ दोष अथवा लीकेज उपस्थिति होने पर खाली स्थान को ऑफ कर उपकरण को विद्युत स्रोत से पृथक्कृत कर देता है क्या? ऑप्शन नंबर है सी, ई एल सी बी। सत्रह नंबर, साधारण लघु परिपथ वियोजक पाँच एम्पियर से साठ एम्पियर पर कार्य करने के लिए बनाए जाते हैं। इससे अधिक एम्पियर पर कार्य करने के कलय बना खाली स्थान बनाए जाते हैं जो पच्चीस एम्पियर से पच्चीस सौ एम्पियर तक कार्य करते हैं। वो कौन सा है? वो है option number B, M C C B. M C C B में ही ऐसा होता है। उसके बाद पच्चीस नंबर, एम सी सी बी से तात्पर्य क्या होता है? मोडेड केस परिपथ वियोजक, यानी कहने का मतलब जब एम सी सी बी होता है ये। नेक्स्ट चलते हैं, तो क्वेश्चन ये पच्चीस ही था, जो कि जो भी इस चैप्टर से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आया वो सारे क्वेश्चन को हम आपको बता दिए। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। साथ साथ मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में बेल आइकन दबा दें। जय हिंद।